हेलो तो आज जो मैं प्रोडक्ट की रिव्यू करूँगी, इसके बारे में लोगों को बहुत ही क्वेरीज रहती हैं। ये है एक menstrual cup. मैंने इसे टू हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़ में मंगाया है। अगर आप साल में वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का भी पैड लेते हैं तो आप कम से कम दो हज़ार रुपया सिर्फ सैनिटरी पैड्स पर खर्च कर सकते हैं। PeeSafe एक लौता ब्रांड है जिसमें एक्सेस साइज़ भी अवेलेबल है। यही अगर आप एक menstrual cup में इन्वेस्ट करें तो आपका एक cup पाँच साल तक मिनिमम चल सकता है। इसमें इन्होंने एक मैनुअल बुकलेट दिया है और ये एक छोटी सी पोटली में हमारा menstrual cup है। मैंने स्मॉल साइज़ ऑर्डर किया है, आप साइज़ चार्ट के अकॉर्डिंग ऑर्डर कर सकते हैं। मेरे पैड से cup में स्विच करने का बहुत ही सारा रीज़न्स था, काफ़ी रैशेज़ हो जाते थे और बहुत ही मुश्किल होता है पैड्स को डिस्पोज़ करना अगर आप बाहर हैं या ट्रैवल कर रहे हैं या आप वर्किंग वोमेन हैं। इसकी लेंथ आप देख सकते हैं तीन इंच के बराबर है और कैपेसिटी मार्किंग्स अंदर दी हुई है, आप देख सकते हैं ट्वेंटी एम एल की है। आप एक बार में cup को सात से आठ घंटे तक यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको इसे पुल आउट करना होगा और उसे खाली कर कर वॉश करना होगा। उसके बाद आप वापस से इंसर्ट कर सकते हैं। मेडिकल ग्रेड सिलिकॉन से बना हुआ है ये, कोई भी इसमें आपको नुकसान नहीं होगा। अगर आप इन्वायरमेंट के बारे में भी सोचें तो आपको पता होना चाहिए लगभग 200 tons of pad daily dispose होते हैं हमारे अर्थ पर और उससे कितना ज़्यादा वेस्ट जनरेट होता है। और आपका एक menstrual cup पाँच साल से दस साल तक चलता है तो आप सोच सकते हैं आप कितना कम वेस्ट जनरेट करने वाले हैं। cup को यूज़ करने से पहले उसे गर्म पानी से एक बार वॉश करना बिल्कुल ना भूलें। अब आपको स्क्वाट कर कर बैठना है या फिर आपने एक पैर को किसी चीज़ के सहारे ऊपर रखना है। cup को आपको ऐसे एक उंगली से पंच डाउन करना है। ये हो गया हमारा पंच डाउन फोल्ड जो कि मेरे लिए सबसे कंफर्टेबल है। और ये हमारा दूसरा फोल्ड हो गया सेवन फोल्ड इसे हम कहते हैं। और ये अगर मैं आपको एक फोल्ड और बता दूं, ये थर्ड फोल्ड है हमारा जिसे कहते हैं डायमंड फोल्ड या ट्रायंगल फोल्ड। और मुझे जो दूसरा सबसे ईजीएस्ट फोल्ड लगता है वो ये है सी फोल्ड। आपको बस पंच कर कर उसे फोल्ड कर देना है। ये हमारा सी फोल्ड है। एक दो बार ट्राई के बाद आपको भी पता चल जाएगा आपको कौन सा फोल्ड सबसे ज़्यादा बेस्ट सूट करता है। अगर आपको इंसर्शन में प्रॉब्लम हो रही है तो फिर आपको बिल्कुल पैनिक नहीं करना है। सबसे पहले डीप ब्रेथ्स लें, काम डाउन करें, माइंड को बिल्कुल शांत करें और दोबारा ट्राई करें। अगर आप एक बार cup में कंफर्टेबल हो गए उसके बाद आप पैड्स को वापस बिल्कुल भूल जाएंगे।
आपको एक दो दिन तक कंटिन्यू आप ट्राई करें, आप ज़रूर सक्सेसफुल होंगे। cup को रिमूव करने के लिए आपको बस cup पे नीचे से पिंच करना है और उसे पुल आउट करना है। मुझे खुद पाँच छः ट्राई से ज़्यादा लगे थे और मैं बहुत ही डिमोटिवेट हो गई थी कि शायद मुझसे ये नहीं होगा, मगर मैंने वापस से एक दिन ट्राई किया बिल्कुल रिलैक्स होके एंड I succeeded.
तो ऑल द बेस्ट आपकी इस नई menstrual cup वाली जर्नी के लिए।
और आपकी कोई भी क्वेरी हो आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं।